नमस्कार, welcome to gk prince academy. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे रुक्मणी प्रकाशन के लेखपाल परीक्षा मार्गदर्शिका के टेस्ट सीरीज की। तो ये टेस्ट सीरीज नंबर 19 है, इसके पहले 18 टेस्ट सीरीज हो चुका है। और आज की इस वीडियो में हम लोग 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं हिंदी प्लस जीएस के, ठीक है। 25 क्वेश्चन जीएस के होंगे और 25 क्वेश्चन हिंदी के होंगे। तो सबसे पहले हम लोग हिंदी की बात करेंगे, उसमें 25 क्वेश्चन को देखेंगे, उससे संबंधित जितने भी पॉइंट बनेंगे उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो पहला क्वेश्चन है हिंदी का, ढाक के तीन पात, इस मुहावरे का सही अर्थ बताना है। इस मुहावरे का क्या अर्थ होगा, ढाक के तीन पात? तो इसका अर्थ होता है परिवर्तन न होना, ठीक है। यानी कि ढाक के तीन पात के मुहावरे का अर्थ होता है परिवर्तन न होना। अगर हम इसके वाक्य में प्रयोग करते हैं तो देखिए, रमेश के साथियों में आज भी सभी ऊंचे पद पर आसीन हैं, लेकिन रमेश अभी भी ठीक के ढा, ढा, ढाक के जो है तीन पात बने पड़ा है, ठीक है। तो इस तरीके से इसका जो है वाक्य प्रयोग किया जाता है। आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करिए। बंदूक एक उपयोगी है, क्या उपयोगी है ये बताना है, ठीक है। इसमें अगर हम कौन सा शब्द भर दें कि ये पूर्ण वाक्य बन जाए, तो अगर हम इसके आंसर ए की बात करते हैं अस्त्र, तो बंदूक एक उपयोगी अस्त्र है, ठीक है। अस्त्र उसे कहा जाता है जिसे अपने हाथ में रखकर इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे आंसर इसका क्या हो जाएगा, ये पार्ट हो जाएगा अस्त्र, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग याद करें जिसमें कोई त्रुटि दी गई है, यानी कि इसमें किसी भी उस पार्ट को बताना जिसमें गलती की गई है या दिया गया है। साहित्य की नींव का आधार जीवन है, इसी नींव का साहित्य की दीवार खड़ी होती है। इसमें बताना कहाँ पर गलतियाँ हुई हैं इसमें। तो अगर हम देखें इसी नींव का जो लिखा हुआ है, इसी नींव का यहाँ पे गलती हुई है, ठीक है। तो आंसर इसका बी हो जाएगा। अब अगर हम बात करें तो किसी भी चीज़ की बुनियाद अथवा नींव पर कोई अन्य दीवार खड़ी होती है, इसलिए नींव का के स्थान पर नींव पर सही होगा, ठीक है। यहाँ पर जो नींव का लिखा है ये ना होकर यहाँ पे नींव पर होना चाहिए, तो इसका आंसर सही हो जाता, ठीक है। तो आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। अकस्मात बिजली सी यह विचार मन में, फिर इसके बाद आगे बढ़ना है, क्या होगा, ठीक है। तो बिजली सी अचानक आने वाली विचार के लिए जो है कौंधना शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, सी पार्ट हो जाएगा कौंधा। अकस्मात बिजली सी यह विचार मन में कौंधा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, जिसका जन्म सर्व, जिसका जन्म जो है श्रेष्ठ कुल में हुआ हो उसको एक शब्द में क्या कहेंगे? तो जो जो सर्वश्रेष्ठ यानी कि श्रेष्ठ कुल में जन्म लेने वाले को जो है एक शब्द में कहते हैं कुलीन। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा कुलीन, ठीक है, कुलीन कहा जाता है। अब अगर हम बात करें श्रेष्ठ की, तो श्रेष्ठ का अर्थ होता है उत्तम, ठीक है। मलिन का अर्थ होता है गंदा, ठीक है। मलिन बस्तियां नाम सुना होगा, तो मलिन मीन्स क्या होता है? गंदा होता है। और इसके बाद सामंत की बात करें तो इसका अर्थ होता है जमींदार, जमींदार। सामंत मीन्स क्या होता है? जमींदार होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया। आप अगला क्वेश्चन देखते हैं। रज्जु शब्द का, रज्जु शब्द का जो है पर्यायवाची बताना है, इस शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो रज्जु शब्द का पर्यायवाची जो होता है वो होता है रस्सी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? C part, sorry D part हो जाएगा। रस्सी, डोरी, ये सारे रज्जु शब्द के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए हुए काम के बदले में मिलने वाला धन डैश कहलाता है, क्या कहलाता है? किए हुए काम के बदले में मिलने वाला धन डैश क्या कहलाता है, ये भरना है, ठीक है। तो वो कहलाता है पारिश्रमिक। जो कोई काम करेंगे उसके बदले जो धन मिलता है उसको पारिश्रमिक कहते हैं, या मेहनताना जिसको कहते हैं, तो वो मिलता है, ठीक है, मजदूरी। तो आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में हमें सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। जिजीविषा इसमें किस कौन से पार्ट में जो है सही रूप से लिखा हुआ ये बताना है। तो अगर हम आंसर की बात करेंगे तो आंसर इसका डी पार्ट से हो जाएगा। जिजीविषा जो ये डी पार्ट में लिखा हुआ इस तरीके से शुद्ध रूप में लिखा जाता है, ठीक है। जिजीविषा का अर्थ होता है जीने की इच्छा रखने वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दस वर्ष से पंद्रह वर्ष की आयु के वर्ग के बालक के लिए एक शब्द क्या प्रयुक्त किया जाएगा? तो 10 से लेकर 15 साल की उम्र के बालक को जो है किशोर अवस्था कहते हैं, किशोर कहेंगे। आंसर इसका डी हो जाएगा, ठीक है। और वहीं 5 साल से लेकर 10 साल की उम्र के बालक को तरुण कहते हैं, ठीक है। इसके बाद 15 साल से 18 साल के युवा के जो बालक होता है उसको युवा कहते हैं। एक से लेकर 5 साल तक का जो बालक होता है उसको शिशु कहते हैं। तो इस तरीके से ये व्याख्या होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मुख्य का विलोम बताना है क्या होगा? मुख्य का विलोम होता है गौड़, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा गौड़। इसके बाद दिए गए वाक्य का वो भाग ज्ञात करना जिसमें कोई त्रुटि दी गई है, ठीक है। तो देखते हैं कौन सी कौन किस भाग में त्रुटि दी गई है, गलती की गई है। मुखिया शब्द मुख से निकलती है और मुख ही सब अंगों में श्रेष्ठ है, इसमें कहाँ पर गलत है? तो अगर हम इसमें बात करते हैं मुखिया, ठीक है, मुखिया शब्द मुख से निकलता है ना कि निकलती है यहाँ पे, ठीक है। मुखिया शब्द पुल्लिंग होता है इसलिए यहाँ निकलती नहीं होगा, निकली नहीं होगा, निकला होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, निकली है, ठीक है, हमें गलत बताना था। अगला क्वेश्चन है हस्त, हस्त का पर्यायवाची क्या होगा? हस्त का पर्यायवाची होता है कर, हाथ, ठीक है, हस्त। तो इसका आंसर हो जाएगा ए पार्ट। हस्त का पर्यायवाची हाथ होता है और कर भी होता है। चमू, चमू का पर्यायवाची क्या होता है? चमू का अर्थ होता है सेना। चमू क्या होता है? चमू का अर्थ होता है सेना, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं इसमें अगले क्वेश्चन की, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करना है। ईमानदारी श्रेष्ठ डैश है, क्या है? ईमानदारी श्रेष्ठ क्या है ये बताना है। तो ईमानदारी जो होता है वो श्रेष्ठ नीति अथवा गुण होता है। तो इसमें ऑप्शन में डी पार्ट दिया गया है गुण, तो आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा गुण, ठीक है। अगर इसमें नीति भी दिया होगा तो होगा तो भी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में सही वर्तनी वाले शब्द चयन करना। उज्ज्वल को किस तरीके से लिखा जाएगा? A part, B part, C part और डी पार्ट में दिया गया है, इनमें से बताना कौन सही रूप से लिखा हुआ है। तो उज्ज्वल जो है, अगर आंसर की बात करेंगे तो ए पार्ट में जो दिया गया है यह सही रूप से लिखा हुआ है, आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। वो स्वभाव से घूमने वाला है, इसमें जो है घूमने वाला जो लिखा हुआ है इसको एक वाक्य से, एक शब्द से इसको हम क्या कहते हैं, प्रतिस्थापित, या इसको हम यहाँ से अलग करेंगे, ठीक है। इसकी जगह पे और क्या लिख, तो घूमने वाला के लिए एक शब्द प्रयोग किया जाता है घुमक्कड़। घुमक्कड़ का अर्थ होता है घूमने वाला, तो यहाँ पे हम घुमक्कड़ शब्द प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो उड़ती चिड़िया पहचानने का मुहावरे का अर्थ होता है दूसरे के मन की बात जानना, ठीक है, जो किसी पार्ट में दिया गया है और इसी पार्ट इसका आंसर हो जाएगा दूसरे के मन की बात जानना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कृतघ्न का विलोम क्या होगा? तो कृतघ्न का विलोम होता है, अगर हम बात करें तो कृतज्ञ या फिर आभारी, दो होते हैं, तो इसमें कृतज्ञ दिया गया है, अगर किसी में आभारी दिया होगा तो वो भी इसका विलोम हो जाएगा, ठीक है, कृतज्ञ का। तो आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा कृतज्ञ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। यह कुम्हार तो सीधा है लेकिन इसकी स्त्री बहुत तेज है। इसमें जो इसकी स्त्री बहुत लिखा हुआ है यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, ठीक है, किसकी जगह पे लिख सकते हैं? तो कुम्हार तो बहुत सीधा है लेकिन इसकी स्त्री, तो कुम्हार की स्त्री की बात करेंगे तो उसको हम क्या कह सकते हैं, कुम्हारिन कहा जाता है, ठीक है, स्त्रीलिंग में। तो आंसर इसका हो जाएगा कुम्हारिन, यानी कि बी पार्ट इसमें लिख सकते हैं कुम्हारिन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग याद करें जिसमें कोई गलती दी गई है। मानव जीवन परमात्मा का श्रेष्ठ है और मर्यादाओं मर्यादाओं से जो है परिमित है। इसमें कहाँ पर गलतियाँ की गई हैं? तो अगर हम देखते हैं इसमें परमात्मा का श्रेष्ठ है, यहाँ पे गलती हुई है, ठीक है, सी पार्ट में इसमें गलती गई है, परमात्मा का श्रेष्ठ जो लिखा हुआ है ये गलत लिखा हुआ है। यहाँ पर हम इसको कह सकते हैं मानव जीवन परमात्मा की श्रेष्ठ है, ना कि का श्रेष्ठ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिस्थापित करना, इसमें भी मुझे चमक वाले कपड़े पसंद नहीं। अब चमक वाले की जगह पे हम और क्या शब्द लिख सकते हैं जिससे कि अर्थ न बदले इस वाक्य का, तो चमकने वाले की जगह पे हम चमकीला लिख सकते हैं और ये सही माना जाएगा। तो मुझे चमकीले कपड़े पसंद नहीं है, ऑप्शन इसका ए पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचवटी सामासिक पद में कौन सा समास है ये बताना। तो पंचवटी की बात करें तो इसमें द्विगु समास आएगा, ठीक है। द्विगु समास का अगर हम परिभाषा की बात करें तो जहाँ पहला पद जो है संख्या को बतलाता है वहाँ द्विगु समास होता है। जैसे कि त्रिभुज, त्रिभुज में द्विगु समास है, ठीक है, तीन भुजाओं का जो होता है बना होता है त्रिभुज कहते हैं।
भुजा, और इसके बाद चौराहा, चौराहा भी ये जो है द्विगु समास का आ, क्या कहते हैं कि ये चार राहों का जो चार राहों का रास्ता जो होता है उसे चौराहा कहते हैं, और ये यहाँ पे पहला पद संख्या आता है, ठीक है। तिरंगा ये भी जो है द्विगु समास के अंतर्गत आता है। उच्चारण में कौन सी संधि है ये बताना है। तो उच्चारण की बात करेंगे तो उच्चारण में जो है व्यंजन संधि आता है। कौन सा संधि होता है? व्यंजन संधि होता है, ठीक है। व्यंजन संधि की बात करें तो व्यंजन के साथ स्वर या कोई व्यंजन के मिलने से जो रूप में परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। अब अगर हम इसके संधि विच्छेद करते हैं उच्चारण का तो क्या बनता है? उत प्लस चारण। तो यहाँ पे ताज के नीचे हलंत लगा हुआ है तो इसका मतलब ये व्यंजन लिखा हुआ है और यहाँ पे बड़ा आ है तो ये दोनों मिलकर आधा च का इस्तेमाल करते हैं इस तरीके से, तो यहाँ पे व्यंजन संधि हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस से लेकर पच्चीस तक जो है उसको हम गद्यांश से पढ़कर देना है हमें आंसर। तो चलिए देते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं। आधुनिकता और परंपरा में परस्पर क्या होता है ये बताना है इस गद्यांश के अनुसार। तो आधुनिकता और परंपरा में परस्पर जो है अविच्छिन्न संबंध होता है, ये गद्यांश के अनुसार इसका आंसर जो है डी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। आधुनिकता एक गतिशील प्रक्रिया है क्योंकि क्या है तो ज्ञान का विकास चिंतन प्रक्रिया को निरंतर बदला रहता है, बदलता रहता है, और ये इसका आंसर जो है सी पार्ट सही हो जाएगा। परंपरा का महत्व अक्षुण्ण है क्योंकि परंपरा का महत्व क्यों अक्षुण्ण है? क्योंकि उसका आधार भविष्य की जीवन पद्धति के रूप में होता है, यानी कि बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये था पच्चीस क्वेश्चन हिंदी के। अब हम देखेंगे पच्चीस क्वेश्चन जीएस के, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड तक देखिएगा वीडियो को, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि के बाद समाप्त हुआ था ये बताना है। तो देखिए ती, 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 तीसरा जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था वो श्रीरंगपट्टनम युद्ध की संधि हुई थी सत्रह सौ बानवे में, तो इसके तहत जो है युद्ध समाप्त हो गया था, ठीक है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ था वो अंग्रेज और टीपू सुल्तान के बीच लड़ा गया था, और यह युद्ध अंग्रेजों ने मराठा एवं निजाम के सहयोग से मैसूर पर आक्रमण किया था, जिसमें अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो है मिडोज ने प्रारंभ में किया, जो सफलता नहीं प्राप्त किया, तो स्वयं गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इस युद्ध का नेतृत्व किया था, ठीक है। इस युद्ध में जो है टीपू सुल्तान पराजित हुआ और संधि के बाद टीपू को अपना आधा राज एवं युद्ध हर्जाना भी देना पड़ा था, ठीक है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? तो वो हुआ था सत्रह सौ सड़सठ से लेकर उनहत्तर के बीच, ठीक है। तब टीपू सुल्तान के पिताजी थे, वो लड़े थे हैदर अली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है इसमें से बताना है, ठीक है। तो इसमें नहीं की बात कर रहा है, तो अगर हम दासता का अंत देखते हैं मेलकम, तो ये गलत है, ठीक है। दासता का अंत जो है मेलकम, जो मेलकम ये सुमेलित नहीं है। मेलकम एक अमेरिकी पादरी था जो अठारह सौ तीस में भारत, भारत की यात्रा पर आया था, जिसने दक्षिण भारत के दासता का उल्लेख किया है। लेकिन अगर हम देखें तो इसमें सती प्रथा, प्रथा का निषेध जो विलियम बेंटिंक के समय में लगा, मसूलीपट्टनम का अधिकार फोर्ड के समय में, और पुनः जजिया कर जो है फर्रुखसियर ने लगवाया था। तो अगर हम बात करते हैं 1843 में, तो दासता का अंत जो है 1843 में एलन बरो जो थे इस समय लॉर्ड एलन बरो, उन्होंने उनके कार्यकाल में हुआ था। तो यहाँ पे अगर एलन बरो होता तो ये सही हो जाता, ठीक है। फर्रुखसियर जो है 1713 से लेकर 1719 तक द्वारा जो है एक बार पुनः हिंदुओं पर जजिया कर लगाया था, ठीक है। और अठारह में जो है ये विलियम बेंटिंक ने ये सती प्रथा का निषेध किया था, अंत किया था, ठीक है। तृतीय कर्नाटक युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ छप्पन टू तिरसठ के दौरान, तो कर्नल फ्रांसिस फोर्ड के नेतृत्व में अप्रैल सत्रह सौ उनसठ में जो है मसूलीपट्टनम पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। तो ये बातें हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसका कथन है मुझे इस आरोप के संबंध में कोई क्षमा नहीं मांगनी है कि संविधान के प्रारूप में भारत सरकार अधिनियम 1935 के एक बड़े भाग को पुनः उत्पादित कर दिया गया है। ये कथन किसका था ये बताना है। तो ये कथन था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। इन्होंने कथन कहा था संविधान का लगभग 60% भारत सरकार अधिनियम 1935 से ही लिया गया है। 4 नवंबर 1948 को यह बयान संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो और प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी इन्हीं यही थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। इन्होंने अपनी रिपोर्ट जो है इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को सौंपी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुद्रा राक्षस पुस्तक के लेखक कौन है? तो मुद्रा राक्षस पुस्तक के लेखक गुप्त काल में विशाख दत्त द्वारा लिखी गई थी। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, विशाख दत्त, ठीक है। इस पुस्तक से जो है मौर्य काल के बारे में जानकारी मिलती है। और पाणिनि की पुस्तक की नाम है अष्टाध्यायी, ठीक है, जो कोई पूछा जाता है एग्जाम में। और बात करते हैं कात्यायन की पुस्तक का नाम तो वर्तिका है, और भास की पुस्तक का नाम है स्वप्न वासवदत्ता, स्वप्न वासवदत्ता, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अभिलेख से यह ज्ञात होता है कि स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था? तो स्कंदगुप्त ने जो है, अगर हम बात करें स्कंदगुप्त की, तो इन्होंने जो है पराजित किया था हूणों को, तो वो भीतरी स्तंभ के अभिलेख से ज्ञात होता है। आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट से हो जाएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में भीतरी गांव नामक स्थान पर भीतरी स्तंभ अभिलेख है और इसमें स्कंदगुप्त का हूणों पर विजय का प्रमाणिक साक्ष्य प्राप्त होता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ये पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी तरंग फोटान अधिकतम ऊर्जा ले जाती है, ये बताना है। तो वो तरंग है एक्स तरंग, ठीक है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा। एक्स किरणों की प्रति जो है फोटान ऊर्जा अधिकतम होती है और प्रकाश की कणीय प्रकृति के आधार पर प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है तथा इन छोटे कणों को ही फोटान कहा जाता है, ठीक है। प्लांक के क्वांटम सिद्धांत का उपयोग करके आइंस्टीन ने प्रकाश वैद्युत प्रभाव को समझाया था, ठीक है। तो ये बातें हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से सम न्यूट्रॉनिक समूह कौन सा है? तो सम न्यूट्रॉनिक समूह इसमें बताना है। तो सम न्यूट्रॉनिक क्या होता है ये पहले जान लेते हैं। सम न्यूट्रॉनिक वे होते हैं जिनके नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या जो होती है वो समान होती है, उन्हें सम न्यूट्रॉनिक कहा जाता है, ठीक है, नाम से पता चलता है। और इसमें अगर हम बात करें तो परमाणु भार बराबर होता है न्यूट्रॉनों की संख्या प्लस प्रोटॉनों की संख्या, ठीक है। तो अगर इसमें हम देखें तो समूह कौन सा है तो वो समूह हो जाएगा आपका डी पार्ट। कार्बन सिक्स चौदह, नाइट्रोजन सात पंद्रह और ऑक्सीजन आठ सोलह, ये जो है सम न्यूट्रॉनिक है। इसके न्यूट्रॉन जो है बराबर हैं एक दूसरे के, ठीक है। न्यूट्रॉनों की संख्या कैसे निकालेंगे? परमाणु भार माइनस परमाणु क्रमांक कर देंगे तो न्यूट्रॉनों की संख्या आ जाएगी। तो अगर हम कार्बन में देखते हैं सी चौदह जो दिया गया है तो इसमें चौदह माइनस छः करेंगे तो न्यूट्रॉनों की संख्या आठ आ जाएगी, और नाइट्रोजन में पंद्रह माइनस सात करेंगे तो न्यूट्रॉनों की संख्या आठ आ जाएगी, और इसके बाद अगर हम ऑक्सीजन में सोलह माइनस आठ करेंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या आठ आ जाएगी। तो इन तीनों में न्यूट्रॉनों की संख्या आठ आ रही है, तो ये समान हो जाते हैं और इस तरीके से डी पार्ट इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी जो झिल्ली को क्या कहा जाता है ये बताना है। तो उसको कहते हैं मेनिनजस, मेनिनजस कहा जाता है। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा मेनिनजस, ठीक है। मस्तिष्क और मेरुरज्जु को ढकने वाली झिल्ली को मेनिनजस कहा जाता है। मेनिनजस में सूजन व दर्द को मेनिनजाइटिस कहते हैं। इस रोग के कारण जो है खट्टा गला, तेज बुखार, सर दर्द और उल्टियाँ, मानसिक चेतना की कमी आदि हो जाती है, ठीक है। और ब्लड में जो है डब्ल्यूबीसी के कणिकाओं के बढ़ जाने से जो रोग होता है उसे क्या कहते हैं, ल्यूकीमिया, ठीक है, ल्यूकीमिया कहते हैं। इसके बाद अगर देखते हैं तो रक्त में जो है आरबीसी की अधिकता अगर हो जाती है तो उसको पॉलीसिथेमिया रोग कहते हैं, ठीक है। और रक्त में अगर आरबीसी की कमी हो जाए तो उसे एनीमिया रोग कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बातें हो गई। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित होती है, किस में भंडारित होता है यह बताना है। तो वो होता है यकृत में, लीवर में। आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा, लीवर में भंडारित होता है, ठीक है। लीवर जो है मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। शरीर में विटामिन ए, डी, ई, के, चार विटामिन जो है ए, डी, ई और के, ये जो है यकृत में भंडारित होती हैं, यानी कि लीवर में ये रहती हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो यह शरीर का अतिरिक्त ग्लूकोज जो है ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर लीवर और मांसपेशियों में भंडारित होते हैं। तो इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा बी पार्ट। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव रक्त एक श्यान तरल है और इसकी श्यानता का क्या कारण है ये बताना है, ठीक है। तो अगर हम आंसर की बात करें तो आंसर इसका ये पार्ट हो जाएगा रक्त में प्रोटीन, ठीक है। श्यानता का कारण होता है रक्त में प्रोटीन होना। रक्त की श्यानता पानी से पाँच गुणा अधिक होती है और रक्त शरीर के कुल भार का आठ से दस परसेंट होता है। रक्त जो है संयोजी ऊतक है, तरल संयोजी ऊतक है, जिसके दो भाग हैं, पहला है प्लाज्मा, दूसरा है रक्त कणिकाएं, ठीक है। प्लाज्मा जो है रक्त को जलीय माध्यम प्रदान करता है और रक्त कणिकाएं मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। रक्त कणिकाओं में जो है आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है और इसके बाद इसमें प्लेटलेट्स होता है, ठीक है। तो ये रक्त कणिकाओं में पाया जाता है।
इसके बाद मानव रक्त में जो है लगभग 50 लाख आरबीसी पाई जाती हैं। कितना? 50 लाख आरबीसी जो है मानव रक्त में पाई जाती है, ठीक है। और हीमोग्लोबिन जो है आरबीसी में ही पाया जाता है। हीमोग्लोबिन में जो है लोहा और ग्लोबिन नामक प्रोटीन होता है। डब्ल्यूबीसी क्या करता है? शरीर को प्रतिरक्षा तंत्र को जो है मजबूत करता है। तो ये बातें होंगी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। धातु जो ठंडे पानी से त्वरित क्रिया करती है वो कौन सी धातु है? तो वो धातु है सोडियम। सोडियम क्या करता है? सोडियम ठंडे पानी में त्वरित क्रिया करता है और ये क्या करता है? जलने लगता है, ठीक है। सोडियम जल से त्वरित क्रिया कर पर सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी NaOH का निर्माण करता है और इसका प्रयोग, सोडियम का प्रयोग जो है सोडियम पेरोक्साइड बनाने में किया जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है बताना है। मैकमोहन रेखा जो है भारत एवं चीन के बीच, रेड क्लिफ रेखा भारत एवं पाकिस्तान के बीच, डूरंड रेखा पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान के बीच, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अगर हम इसके आंसर की बात करेंगे तो डी पार्ट हो जाएगा, इसमें तीनों आंसर सही है, ठीक है। मैकमोहन रेखा जो है वो भारत और चीन के बीच की रेखा है और बॉर्डर रेखा है, और रेड क्लिफ रेखा जो है भारत पाकिस्तान के बीच की बॉर्डर लाइन को कहते हैं। डूरंड रेखा जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की लाइन को कहते हैं। और इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट विश्व की रेखाएं जैसे कि अड़तीसवीं समानांतर रेखा जो है वो उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया को एक दूसरे को बॉर्डर बनाती है, ठीक है। मैगिनॉट रेखा जो है जर्मनी और फ्रांस को अलग करती है। उनचासवीं समानांतर रेखा जो है वो यूएसए और कनाडा को अलग करती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की राजधानी जो है पोर्ट ब्लेयर निम्नलिखित में से किस एक द्वीप में अवस्थित है ये बताना है। तो वो अवस्थित है दक्षिणी अंडमान पर। आंसर क्या हो जाएगा? डी पार्ट होएगा दक्षिणी अंडमान पर, ठीक है। कंप्यूटर शब्दावली में निब्बल क्या है ये बताना है। तो कंप्यूटर शब्दावली में निब्बल जो होता है एक आधा बाइट होता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ये पार्ट हो जाएगा। निब्बल जो होता है वो आधा बाइट होता है, ठीक है। जीरो और एक को जो है बाइनरी कहा जाता है, जीरो और एक को जो है बाइनरी कहते हैं, और जिसमें जीरो का तात्पर्य ऑफ से होता है और एक का तात्पर्य ऑन से होता है, ठीक है। जीरो और एक मिलकर एक बिट बनाते हैं, ठीक है। और चार बिट मिलकर, चार बिट मिलकर बराबर एक निब्बल होता है। चार बिट मिल, मिलकर कितना होता है? एक निब्बल होता है, ठीक है। आठ बिट मिलकर एक बाइट होता है और एक हज़ार चौबीस बाइट मिलकर एक किलो बाइट होता है। एक हज़ार चौबीस किलो बाइट मिलकर एक मेगा बाइट होता है, यानी कि जिसको हम एम बी कहते हैं। तो इस तरीके से श्रृंखला बनती चली जाती है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो क्योटो प्रोटोकॉल जो जल संरक्षण से संबंधित है ये गलत दिया गया है। क्योटो प्रोटोकॉल का उद्देश्य था स्थिरीकरण और ग्रीन हाउस गैस की सांद्रता के पुनर्निर्माण से जलवायु प्रणाली और मानव जीवन को हानिकारक प्रभाव से बचाना, ठीक है। तो ये जल संरक्षण से संबंधित नहीं था क्योटो प्रोटोकॉल, तो यही सुमेलित सही नहीं होगा, बाकी और तीनों सही सुमेलित हैं, ठीक है।
क्योटो प्रोटोकॉल को जो है उन्नीस सौ सत्तानवे में जापान के क्योटो शहर में अंगीकृत किया गया था और ये जो है 2005 से पूर्णतः लागू हुआ था, इसीलिए इसका नाम क्योटो प्रोटोकॉल ही रख दिया गया था। यह प्रोटोकॉल जो है हरित गृह गैसों के उत्सर्जन में कमी लाने के संबंधित है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ सत्तासी में जो है क्या कहते हैं ये हुआ था और ये ओजोन परत के क्षरण को रोकने से संबंधित है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कराधान का निपटान करने वाले वित्त विधेयक के संबंध में संसद के किसी किस सदन में एक विधेयक पेश किया जा सकता है? तो वो विधेयक है लोकसभा में पेश किया जा सकता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा। कराधान का व्यापक उद्देश्य जनता का अधिकाधिक कल्याण करना होता है। अनुच्छेद 117 में जो है वित्त विधेयक का उल्लेख मिलता है। अनुच्छेद 110 में जो है धन विधेयक का उल्लेख है। अनुच्छेद 109 में जो है धन विधेयक की प्रक्रिया का उल्लेख है, ठीक है। तो इस तरीके से इसका आंसर जो है सी पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनुच्छेद 336 का संबंध किससे है, किस समुदाय से, ये बताना है। तो ये जो है एंग्लो इंडियन समुदाय से संबंधित है, आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत नागरिकों को निजी घरों में भी राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार है? तो वो है उन्नीस एक के तहत, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। उन्नीस एक के तहत तो विचार की अभिव्यक्ति के तहत सम्मान के साथ राष्ट्रीय ध्वज को फहराने का अधिकार प्राप्त है। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा उन्नीस एक। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के पश्चात निजता का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये आता है अनुच्छेद 21 के अंतर्गत। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, अनुच्छेद 21 के अंतर्गत निजता का अधिकार नागरिकों को मौलिक अधिकार है, ठीक है। अनुच्छेद 21 जो है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार भी देता है। अनुच्छेद 20 जो है में अपराधों के लिए दोषी सिद्ध के संबंध में संरक्षण से संबंधित है। अनुच्छेद 22 जो है अपने को गिरफ्तार किए जाने से बचाने का अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, पंबा सिंचाई परियोजना किस राज्य में है? पंबा सिंचाई परियोजना जो है ये केरल राज्य में है। आंसर इसका ये पार्ट हो जाएगा केरल राज्य, ठीक है। डीडिकल हिडकल परियोजना जो है कर्नाटक राज्य में है, घाट प्रभा नदी पर, और यह पंबा सिंचाई परियोजना जो है पंबा नदी पर है केरल में। पनामा परियोजना जो है गुजरात में है, पनामा नदी पर, ठीक है। बारगी परियोजना मध्य प्रदेश में बारगी नदी पर। पूर्णा परियोजना महाराष्ट्र में है, पूर्णा नदी पर। छपेली किस राज्य का लोक नृत्य है ये बताना है। तो छपेली जो है ये हिमाचल प्रदेश राज्य का लोक नृत्य है। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महासागरों से शुद्ध जल किस विधि से प्राप्त किया जा सकता है? तो वह विधि कौन सी है वो बताना। तो वो विधि है आसवन। आसवन विधि से जो है महासागर से शुद्ध जल प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। निम्न में से कौन सा कंप्यूटर के हार्डवेयर का एक भाग नहीं? मॉनिटर, कीबोर्ड, सीपीयू या फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। तो अगर हम इसके आंसर की बात करेंगे तो जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस दिया है यह कंप्यूटर के हार्डवेयर का भाग नहीं होता, बल्कि ये सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। बाकी मॉनिटर, कीबोर्ड, सीपीयू ये तीनों हार्डवेयर हैं। कंप्यूटर शब्दावली में एएलयू का पूर्ण रूप क्या है यह बताना है। तो एएलयू का पूर्ण रूप होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, यानी कि बी पार्ट में जो दिया गया है यह इसका पूर्ण रूप हो जाएगा, फुल फॉर्म हो जाएगा। C part, sorry C part में जो दिया गया है तो सी पार्ट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का है, आ, किस राज्य में स्वर्ण अयस्कों का सबसे बड़ा भंडार प्राप्त हुआ है, ये बताना है। तो अगर हम इसके आंसर की बात करेंगे तो वो राज्य है बिहार। बिहार राज्य में स्वर्ण अयस्कों का सबसे बड़ा भंडार प्राप्त हुआ है। आंसर इसका बिहार हो जाएगा। तो ये था ओवरऑल क्वेश्चन जिसका डिस्कशन किया गया। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक के लिए थैंक यू।